Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने के इस सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel की Microsoft Excel में क्या खास है, क्या सिखाने वाला हुआ ये आपका उताता हूँ देखिए ये selected part आप देख सकते हैं यहाँ पर name of student और तमाम subjects के नाम लिखे हुए है यहाँ पर total भी मैंने किया है formula लगा करके और फिर average भी calculate किया हुआ है अब इसमें हमें करना क्या है देखिए हम चाहते हैं कि यहाँ पर एक किसी column को hide कर दिया जाए तो आप कहीं पर भी click कर लिए अब ये जो subject to वाला column है ये होने वाला है hide कैसे hide होगा? आप control के साथ alpha numeric की zero दवाईए जैसे ही आप zero दवाईएंगे ना तो ये hide हो जाएगा अब इसको unhide करने के लिए आपको क्या करना है? unhide करने के लिए आप control Z करिएगा तो एक step पीछे आएगे लेकिन unhide की जो proper shortcut की है वो आपको press करनी होगी ठीक है? हलाकि manual तरीका भी हो सकता है कि आप यहां से पूरे sheet को select कीजिए और फिर यहां पर जाकर के right click कीजिए और फिर यहां unhide पर click कर दीजिए तो यह आतो जाएगा लेकिन unhide करने की जो proper shortcut की है वो क्या है? वो मैं आपको बताता है लेकिन आप उसको press करना है आपको control shift के साथ control shift के साथ आप 0 दबाईए आप देखिए ना इसमें कौन सा hide हुआ है A दिख रहा है, B दिख रहा है, C दिख रहा है, D नहीं दिख रहा है तो यहां पर हम type करते है यह name box है ना, name box का एक और use देखिए, यहां पर D1 type किया हमने और enter जैसे ही press करेंगे तो यहां पर देखिए, यह अपने आप इसको select कर लेता है पस इसको पकड़ के drag कर दीजे ठीक है, यहां से पकड़िए, यह like that, और यह देखिए, यह D आपको देख जाएगा, तो इस तरीके से आप unhide भी कर सकते हैं, unhide करने का shortcut की आपको पता ही है जैसे की hide करने के लिए आप control 0 प्रेस करते हैं, और unhide के लिए क्या प्रेस करते हैं, unhide के लिए control shift और 0 प्रेस करते हैं, पस यही तो है, तो यह shortcut की होगी होगी, अगर माल लिए कि row को hide करना है तो row hide करने के shortcut की क्या होती है देखें, जब भी row को hide करना है तो row को hide करने के लिए आप क्या करेंगे, control और 9 प्रेस करेंगे, अल्फा नूमेरिक की 9 तो जैसे ही control और 9 प्रेस करेंगे ठीक है, तो यह वो तरीका है जिससे आप hide या unhide कर सकते हैं बहुत ही easily, I hope की बात समझ में आ गई होगी आपके, वीडियो पसंद आए तो share करें, thank you for watching this video